नमस्कार। साथियों D B W तीन सौ तीन, डी बी डब्ल्यू एक सौ सतासी और तीस छियासी, ये किस्में ऐसी हैं जो अगेती किस्में हैं। बहुत सारे किसान साथी इनकी बीजाई करते हैं और करने के बाद में या तो वो लेट बीजाई कर देते हैं या फिर बीजाई अगेती कर भी दें तो उनके साथ में उसके हिसाब से लागत नहीं दे पाते, जिसकी वजह से इनकी उपज कम रह जाती है और फिर आगे किसान साथियों को नुकसान देखना पड़ता है। क्योंकि एक तो उपज कम होती है और दूसरा जो उपज होती है दाने की उसका भराव कमज़ोर रहता है, इस वजह से भी दाना हल्का रहता है, वजन भी नहीं बैठता। तो ये बहुत बड़ी समस्याएँ किसान भाइयों को झेलनी पड़ती हैं। इसलिए अगर आप अगेती वैरायटियों को चुन रहे हैं तो उनमें अगेती ही बीजाई करें और उसी के हिसाब से हैवी डोज लगाएँ। पानी भी आपको एक दो एक्स्ट्रा लगाना पड़ेगा, ज़्यादा लगाना पड़ेगा। दूसरा, लागत भी आपको एक दो फालतू डोज लगानी पड़ेगी। वो सोच आपकी इन वैरायटियों के साथ में नहीं चलने वाली है कि गेहूं की उपज तो ऐसे ही वहीं हो जाती है, यूरिया लगा दो उससे काम हो जाएगा। उससे आपकी फसल इतनी अच्छी नहीं होगी जितना कि आप सोच रहे हैं या उस बीज से आप अपेक्षा रख रहे हैं कि इतनी अच्छी उपज इसकी हो सकती है। साथियों, ये वैरायटियाँ तकड़ी हैं, अच्छी उपज देने में सक्षम है, बशर्ते कि इनको उसी के हिसाब से दाना आपको डालना पड़ेगा, उसी हिसाब से आपको खाना इनको देना पड़ेगा, उसी हिसाब की खाद बीज इनको देने पड़ेंगे। और सबसे मुख्य बात, इसको एक दो पानी भी आपको फालतू देना पड़ेगा। सबसे पहले मैं बात करता हूं कि अगर आप डी बी डब्ल्यू की किसी भी वैरायटी की बुवाई कर रहे हैं तो वो कितने समय तक बीजाई कर दें। देखिए, अगेती किस्मों की बीजाई आप 25 अक्टूबर से शुरू कर दें और 25 अक्टूबर के बाद में 10 नवंबर तक इसकी बिजाई को फिनिश कर दें। उससे आगे अगर आप जा रहे हैं तो उसके आगे ये वैरायटी पिछेती ही होगी, ये बात फैक्ट है, ठीक है। अगर आपने 15 दिन इसकी बिजाई को लेट कर दिया तो फिर आपकी ये नॉर्मल किस्मों से भी कम पैदावार देने वाली किस्म हो सकती है, क्योंकि फिर ये गर्मी के मौसम में चली जाती है। एक तो लेट पकती है, तो गर्मी के मौसम में जाने के बाद में फिर उस समय की जो लू है वो इस दाने को नहीं फूलने देती, नहीं पनपने देती और ये दाना पकने के बजाय सूख जाता है और सूखने पर उपज नॉर्मली कम रह जाती है, वो आप जानते ही हो। साथियों, यहाँ पर जब आप इसकी बिजाई करें तो बिजाई करते समय आप 35 किलोग्राम यूरिया लें, 35 किलोग्राम डीएपी खाद ले लें। अगर 35 किलोग्राम डीएपी खाद आपके पास में उपलब्ध नहीं है किसी भी कारणवश, ठीक है, तो अच्छी उपज लेने के लिए बता रहा हूं मैं आपको कि वहां पर एक बैग तो सिंगल सुपर फास्फेट का डाल दें, ठीक है, एसएसपी का, और उसके साथ में 20 से 25 किलोग्राम सरसों की खल डाल दें, खल सरसों की, उसे थोड़ा बारीक कर लें और उसे गेहूं के साथ में बुवाई करें। आप देखिए कितना ज़बरदस्त गेहूं देखने को मिलेगा। इसमें पोटास के लिए आपको अगर एमओपी नहीं मिल पाता है किसी भी कारण से तो आप पोटास बेशक नीचे अभी ना लगाएं, लेकिन आगे पानी के साथ में आप पोटास दे दें, वो अच्छा रहता है, ठीक है। और पोटास की जगह अगर आपके चूल्हे की राख है घर की, तो उस राख की बिजाई आप तुरंत कर दें, वो बिजाई के समय पर ही अच्छा काम करती है। तो देखिए तीन पॉइंट निकल के आए, यूरिया खाद, उसके साथ में आप सिंगल सुपर फास्फेट का एक बैग ले लें 50 किलो का, 20 किलो उसमें खल डाल दें सरसों की, और चूल्हे की राख जो भी हो उसे मिक्स करके अपने खेत की बिजाई कर दें, ठीक है। अगर डीएपी नहीं मिलती है तब, या डीएपी आपको मिल भी जाती है तो आपके पास में जो 50 किलो का डीएपी का बैग है उसमें से आप 35 किलोग्राम डीएपी, 35 किलोग्राम यूरिया और चूल्हे की राख, ये तीनों प्रोडक्ट मिला के अपने खेत की बुवाई करें और 15 किलोग्राम डीएपी इसी बैग में से बचा के अलग रख लें, ठीक है। अब आगे मैं बात करता हूं कि इस डीएपी का क्या करना होता है। जैसे ही आपका गेहूं 15 दिन का हो, ठीक है, 12 से 15 दिन, तो 12 दिन का गेहूं निकल के स्वस्थ हो जाता है बिल्कुल, और उस समय पर उसको खाद की ज़रूरत होती है। इनिशियल स्टेज में हम उस समय पर खाद कोई नहीं देते, हम उसे पानी के साथ में ही खाद देते हैं। उस समय पर आप एक काम कर सकते हैं कि उसके लिए 500 ग्राम ह्यूमिक एसिड लें, ठीक है, 500 ग्राम ह्यूमिक एसिड, और उसके साथ में यूरिया खाद 500 ग्राम मिक्स करें और एक स्प्रे 12 से 15 दिन पर डीबीडब्ल्यू की वैरायटियों में आप एक स्प्रे दे दें। ये स्प्रे आपको उतना ज़बरदस्त रिजल्ट देगा कि आपने सोचा भी नहीं होगा। और गेहूं को जो खाद की ज़रूरत बीच में पड़ती है, क्योंकि 28 दिन पर जाकर पहली पहला पानी आप लगाओगे उस समय खाद उसे मिल पाता है, बीच में उसे 12 से 14 दिन पर ये खाद मिल जाता है। इससे आपकी उपज पर सीधे इफेक्ट देखने को मिलता है। वरना आप ये प्रैक्टिकल करके देख लेना और प्रैक्टिकल करने के 4 से 5 दिन के बाद में मुझे कमेंट करके बताना कि इस दवा ने कितना अच्छा काम किया है, ठीक है। आपने 12 से 14 दिन पर एक स्प्रे दे दिया, उसके बाद आप इस जो गेहूं है इसकी जो पहला पानी लगाओगे वो पहला पानी 28 दिन पर जाकर लगाएं। 28 दिन पर क्यों? कि जो आप स्प्रे करते हो, स्प्रे करने के बाद में गेहूं में सफ़ेद क्राउन रूट निकलते हैं, वो सफ़ेद क्राउन रूट बाहर के एरिया को कवर करते हैं काफ़ी ज़्यादा को, और कवर करने के बाद में उसमें से ट्रिलिंग इतनी ही ज़्यादा निकल आती है, ठीक है। जो सूखी मिट्टी में क्राउन रूट निकल आते हैं वो हमारे पौधे को मजबूती देते हैं आगे तक। तो आप 28 दिन पर जब पानी लगाओगे तो पहले पानी पर आप यूरिया खाद 35 किलोग्राम ले लो, ठीक है। उसके साथ में आपने हाँ, जब आप 28 दिन पर पहला पानी लगाएँ तो पहले पानी पर आप 6 किलोग्राम यूरिया लें, 6 किलोग्राम यूरिया, और जो आपने डीएपी बचाया था 4 से 6 किलोग्राम डीएपी उसी यूरिया खाद के साथ मिक्स कर लें और मिक्स करने के बाद में इसी में ह्यूमिक एसिड 500 ग्राम मिक्स कर लें। ये तीन खाद मिक्स करके आप घोल बना लें और घोल बना के जो पहला पानी आप 28 दिन पर चलाएँ उस पहले पानी के साथ में ये दवा चला दें टोंटी के ज़रिए से। 6 किलोग्राम यूरिया, 4 किलोग्राम डीएपी और 500 ग्राम ह्यूमिक एसिड, ठीक है। इन तीनों खादों को मिला के पानी के साथ चला दो, आपको कुछ भी लगाने की ज़रूरत नहीं है। और ये खाद लगने के बाद आप रिजल्ट देखना इसके, ठीक है। आपने 28 दिन पर पहला पानी लगा दिया, उसके बाद आप 35 दिन तक कुछ ना लगाएँ, जो खरपतवार जम रहा है उसे जर्मिनेट होने दें और आपके गेहूं की जो आस, आसपास फैलाव होगा वो उतना ज़्यादा हो जाएगा कि बहुत हद तक तो खरपतवार को भी नहीं बढ़ने देगा वो, ठीक है। 35 दिन पर बहुत जल्दी से दूसरा पानी घुमा दें। दूसरा पानी घुमाने से आपको लाभ क्या होगा कि बहुत सारे खेतों में खरपतवार जर्मिनेट हो जाता है और खरपतवार का हमें स्प्रे करना होता है। बहुत सारे किसान भाई यहाँ पर कंफ्यूज रहते हैं कि हमें खरपतवार की दवा कब लगानी चाहिए। तो देखिए एग्जैक्ट समय मैं आपको बता रहा हूँ, 35 दिन पर जैसे ही आपने दूसरा पानी घुमाया, आप दो दिन के बाद में तुरंत उसमें स्प्रे कर दें, जैसे ही नमी उसमें अच्छी बनी हो, ठीक है। आपने 36 से 37 दिन पर स्प्रे कर दिया। स्प्रे करने के बाद में वो आपका लगभग तीन से चार दिन के अंदर अंदर खरपतवार सूख जाएगा पूरी तरह और यहाँ पर आपका जो खेत है, गेहूं है, फसल है, वो दूसरी एक अच्छी ग्रोथ के लिए, मतलब एक अच्छी डोज की उम्मीद करेगा इस समय पर। और उस समय पर आप अपने खेत को यहाँ पर चूना ले लें 10 किलोग्राम, ठीक है। फेरस सल्फेट यानी हरा कसिस 10 किलोग्राम ले लें। इसके साथ में यूरिया खाद 35 किलोग्राम मिक्स कर लें और इसके साथ में अगर आपको लग रहा है आपका खेत थोड़ा सा ज़्यादा दबा हुआ है तो यहाँ पर कॉपर ऑक्सीक्लोराइड या तो कॉपर ऑक्सीक्लोराइड 500 ग्राम मिक्स कर लें या फिर नीला थोथा, ठीक है, नीला थोथा एक किलोग्राम आप मिक्स कर लें। उसके साथ पूरे खेत में बुरकाव कर दें और बुरकाव करने के बाद पानी लगा दें। ये जो तीसरा पानी होगा ये 45 दिन से पहले पहले आपके खेत में लग जाएगा और इससे आपके खेत में वो ग्रोथ देखने को मिलेगी जो आपने सोचा भी नहीं होगा, ठीक है। यहाँ पर इतनी ज़बरदस्त फुटाव देखने को आपको मिलेगा, वो कमाल के रिजल्ट होंगे। और जब आप पानी लगाएं, ठीक है, तो ये तो हो गई खेत में डोज बुरकाव करके लगाने वाली, लेकिन आपके पास में जो डीएपी बची हुई है 15 किलो डीएपी, उसमें से आपने 4 किलो 5 किलो डीएपी यूज़ करी है अभी पहले पानी पर। आप इस पानी पर लगभग पाँच चार किलो डीएपी ले लें और उसी में 6 किलोग्राम यूरिया को घोल बना के पानी के साथ भी चला दें और ऊपर से बुरकाव करके भी पानी लगा दें। ये आपके लिए बहुत अच्छा रिजल्ट देगा, डबल डोज लग जाएगी और वाकई में कमाल के रिजल्ट होंगे, ठीक है।
ये आपको यूरिया खाद उसी में से लगाना है जो यूरिया खाद आप बुरकाव करते हो। 35 किलोग्राम से ज़्यादा यूरिया यहाँ पर इसलिए नहीं लेना है कि इस गेहूं की अगर यूरिया आप भरपूर मात्रा में दे दोगे तो लंबाई 100 सेंटीमीटर से भी ज़्यादा हो जाती है, उस समय गिरने के चांसेस ज़्यादा रहते हैं। हैवी वेराइटी है और अगर गिर गई तो इसमें कुछ भी आपको नहीं मिलने वाला है, इसलिए यूरिया खाद का नाप तोल के इस्तेमाल करना है। दूसरे जो प्रोडक्ट हैं, दूसरे खाद हैं, उनके ज़रिए से आपको अच्छे रिजल्ट इसमें मिलते रहेंगे। साथियों, ये हो गया आपका 45 दिन तक का ट्रीटमेंट। इसके बाद में जब आप यहाँ चौथा पानी लगाने के लिए जाते हैं, उस समय पर आपके खेत में आपको लगता है कि तने के अंदर जो बालियाँ हैं वो जर्मिनेट होने लगती हैं, छोटी-छोटी बालियाँ बनने लगती हैं। उस अवस्था में तना हमारा कड़क होने लगता है और हमने चूना को कैल्शियम के रूप में खेत में दे दिया है। इस समय पर फेरस सल्फेट लगा दिया है और इसके साथ में हमने यहाँ पर नीला थोथा भी लगा दिया है कॉपर सल्फेट के रूप में। तो ये मजबूत तत्व हमारे पौधे को मिल चुके होते हैं। और चौथे पानी पर हमने क्या देना होता है यहाँ पर, सल्फर। पाँच से छः किलोग्राम सल्फर दानेदार ले लो। इसी के साथ में दो पैकेट जीरो जीरो पचास के मिक्स कर लो। मिक्स करने के बाद में आप यूरिया खाद 35 किलोग्राम मिला के अपने खेत में बुरकाव कर दो। ठीक है, तीन प्रोडक्ट मात्र चौथे पानी पर। यूरिया खाद 35 किलोग्राम, सल्फर आपको लेना है पाँच से छः किलोग्राम और पोटास जीरो जीरो पचास के दो पैकेट मिला लो। चाहे आपने पहले लगाए नहीं लगाए उससे मतलब नहीं है, लेकिन इस समय पर पोटास बहुत काम करता है। ठीक है, आप इसे लगा के और अपने खेत में बुरकाव कर दो। बुरकाव करने के बाद में पानी लगा दो। ये चौथे पानी पर बहुत अच्छा रिजल्ट देता है और इस समय पर बालियां आपकी गोभ में आ चुकी होती हैं, बालियां निकल आती हैं बाहर कुछ कुछ, और आपका जो परागण होता है वो गजब का होता है। उस समय यदि आपको लग रहा है कि गर्मी बढ़ रही है तो आपको क्या करना है, यहाँ पर आपको पोटास लेना है एक किलोग्राम अलग से। पोटास एक किलोग्राम जीरो जीरो पचास लेकर उसके साथ में आप बोरोन मिक्स कर लें सौ ग्राम। ठीक है, उसे मिक्स करने के बाद एक स्प्रे अपने खेत में दे दें। उस समय पर अगर स्प्रे अपने गेहूं में दे देंगे तो इससे क्या होगा कि जो गर्मी बढ़ती है, टेम्परेचर बढ़ता है, उस टेम्परेचर को सहन करने की क्षमता हमारी फसल के अंदर आ जाती है। इससे हमारी फसल में जो अचानक से बढ़ा हुआ टेम्परेचर होता है वो नुकसान नहीं पहुंचा पाता और हमारे गेहूं में जो भराव होता है वो अच्छा रहता है। और जब हम बोरोन का यूज़ करते हैं तो इससे परागण बहुत अच्छा होता है। हमारे गेहूं में परागण बहुत ज़बरदस्त चीज़ होती है। अगर परागण ठीक से हुआ तो गेहूं का दाना भरेगा अच्छा, बालियां खाली नहीं रहेंगी और दाने का वजन ज़बरदस्त रहेगा, चमक ज़्यादा अच्छी रहेगी। ठीक है, तो इस समय पर हमें परागण पर फोकस करना चाहिए। जीरो जीरो पचास के साथ बोरोन का एक स्प्रे ज़रूर देना चाहिए। साथियों, अगर इस टाइप से आप अपने खेत का ट्रीटमेंट करेंगे तो वाकई अच्छे रिजल्ट मिलेंगे आपको। D B की ये वैरायटी हैं जो कि ज़्यादा थोड़ी सी लागत चाहती हैं, इस टाइप से ट्रीटमेंट करके आप अपनी खेती में अच्छी उपज ले पाएंगे। फिर भी अगर आपकी कोई क्वेरी है तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर पूछ लीजिए, मैं कमेंट करके रिप्लाई करूंगा। और अगर चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें ताकि इस टाइप की जानकारी आपको ज़रूर मिलती रहे। तो मिलते हैं फिर अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार किसान साथियों।